स्वाज़ते आप सभी का विमल्स एजुकेशन हब में आज हम न्यू टॉपिक ड्रैको के बारे में प्रैक्टिकल फाइल में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं यह सिखेंगे टॉप पर टॉपिक पढ़ेगा डैको उसको अंडर्लाइन किया जाएगा नेक्स्ट क्लासिफिकेशन फाइलम कॉर्ड़ेटा क्लास रैप्टीलिया और इसको मेंटा जीनाफ ड्रैको इसको भी अंडर्लाइन कर देंगे उसके साइड से ही जो हमारे सिस्टमेटिक पॉइशन ह्यों के वयबारे में बैकेट में उनके क्रेक्टर्स को पिपर्ण कर देंगे नेक्स्ट काम्स घ्राक्टर्स अpee कॉमनली नून एज फ्लाइंंग ग्रैगन फेकल को जनरली फ्लाइंग ड्रैगन बोला जाता या फ्लाइं लीजर लौती हुई चिपकली बं मेरें दॉर्शों वेंटरली मीस जो ट्लॉ पीटवली मिसाइड होनी है, वो कमप्रेज़ कोरे आशना 종io 22 cm जिसकी लंबाई लगभग 15 से 22 cm होती है इन लेंथ लंबाई में and divided into head, neck and trunk and tail और body head, neck, trunk और tail में divided होती है head is more or less strangular, head कैसा होता है कम या ज्यादा strangular में strangled सिर्फ में होता है and contains eyes, tympanum, behind eyes, और head में क्या होता है eyes or tympanum contain करता है behind eyes, eyes के पीछे and nostril eyes are small with eyelids eyes कैसी होंगी, small eyelids के द्वारा कबर अपो हो रही होंगी teeth, heterodont, teeth कैसे होंगे, heterodont होंगे and attached to edges of jazz tongue is thick tongue कैसी होगी, मोटी होगी and short और छोटी होगी some animals have thoracic sac or dorsal spine कुछ animals में thoracic sac या dorsal spine होता है four limbs and hand limbs normal four limbs or hand limbs normal होंगे means नहीं ज्यादा बड़े होंगे, नहीं ज्यादा छोटे होंगे on both sides of the body body की दोनों तरफ, wing और patagium by the extension of skin is present wing या patagium प्रजेंट होंगे skin की extension के बज़े से patagium is supported by little lips patagium supported होता है, little lips के तरो means little lips के, lips के तरो patagium की पत्ती होती है या निकलता है, tail, long, cylinder and bip-like पूँच, long, cylinder और bip-like होती है तो ये तो था guys की कैसे हम ड्रैको के characters को लिखना या represent करना होगा next diagram right, top side, phylum, quadata class, reptilia, order, squamata, genus, draco धिहान रखिए guys, genus जबी भी हमें लिखना है तो genus और species दोनों को ही हमें underline करना होता है next come parts of draco nostril, eye, flap-like appendages these, hawk, patagium ये इसे bing भी बोलते हैं जो की riffs से निकला होता है ये इसलिए इसको flying lizard भी बोला जाता है next riffs, class, tail, hind, limbs four limbs, tympanum तो guys, ये था ड्रैको के बारे में characters को कैसे practical file में represent किया जाता है तो guys, video अगर आपको अच्छा लगा हो तो like, comment और चनल को subscribe करना ना भूले thank you for watching